इस तरीके से देश के इतने बड़े नेता के साथ इस तरीके से करना चाहिए और मुझे लगता है कि न्यायपालिका पे अभी भी मुझे भरोसा है, लेकिन जिस तरीके से अभी हुआ है, इस पे निश्चित तौर पे ये जो जजमेंट है, इससे पूरे देश में अगर मैक्सिमम लोग से बात कीजिएगा तो असहमति जताएंगे। उसमें से मैं भी एक व्यक्ति हूँ कि ये मामला बहुत बड़ा नहीं था और इस मामला को लेके मैक्सिमम जिस तरीके से दो साल का सजा दे दिया गया और बारह घंटे आनन फानन में सदस्यता रद्द कर दिया गया, मुझे लगता है कि इसकी आवश्यकता नहीं था।
Rahul Gandhi को मिला मुकेश सहनी का समर्थन, कहा जल्दबाजी में सदस्य रद्द करने का फैसला उचित नहीं, बहुत बड़ा नहीं था यह मामला। दरअसल आपको बता दें कि विकासशील इंसान पार्टी यानी कि वीआईपी के प्रमुख और bihar के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता रद्द किए जाने पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और उनके समर्थन में आके बातें कही है। साथ ही उन्होंने नाराजगी भी जताई है। जी हां, उन्होंने नाराजगी जताते हुए कहा है कि यह मामला इतना बड़ा नहीं था। उन्होंने कहा कि आनन फानन में सदस्यता रद्द करने की आवश्यकता नहीं थी। मुकेश सहनी ने कहा है कि मैं न्यायपालिका के फैसले पर उंगली करना नहीं चाह रहा, मैं शुरू से न्यायपालिका का सम्मान करता हूं और आगे भी करता रहूंगा। उन्होंने कहा कि जहां तक यह फैसला है उससे देश के अधिकांश लोग असहमति जता रहे हैं, उनमें से मैं भी एक हूं। आगे उन्होंने कहा कि यह मामला इतना भी बड़ा नहीं था। अदालत द्वारा दो साल की सजा सुनाने के बाद आनन फानन में बारह घंटे के अंदर जिस तरह से लोकसभा की सदस्यता रद्द कर दी गई उसकी आवश्यकता नहीं थी, थोड़ा इंतजार करना चाहिए था। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस बयान को लेकर सजा सुनाई गई है वैसे बयान चुनाव के समय हजारों नेता बोलते हैं। उन्होंने हालांकि यह भी कहा है कि मुझे न्यायिक प्रक्रिया पर पूरा विश्वास है और पूरी संभावना है कि ऊपरी अदालत में जाने के बाद निश्चित रूप से यह स्टे हो जाएगा। आपको बता दें कि Rahul Gandhi पर मोदी सरनेम पर टिप्पणी करने को लेकर उन पर केस दर्ज हुआ था और इसको लेकर उनको परसों सजा भी सुनाई गई थी। उनको दो साल की सजा सुनाई गई, जिसके बाद से ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि उनकी लोकसभा सदस्यता भी जा सकती है और हुआ भी ऐसा ही। बारह घंटों के अंदर उनकी लोकसभा सदस्यता को रद्द कर दिया गया और इस पूरे मामले को लेकर सारे पार्टियों का यही कहना है कि इतने आनन फानन में फैसला लेना उचित नहीं था, इतनी बड़ी बात नहीं थी जिसको लेकर के Rahul Gandhi की सदस्यता रद्द कर दी गई है। इसी बात को लेकर विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख यानी कि मुकेश सहनी ने भी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए नाराजगी जाहिर की है और साफ तौर से कहा है कि यह मामला उतना बड़ा नहीं था जितना इसे बना दिया गया। उन्होंने साफ कहा है इतनी जल्दी में फैसले लेने की जरूरत नहीं थी और समय देना चाहिए था। बारह घंटे के अंदर अंदर आनन फानन में यह फैसला लिया गया है। चुनाव के समय सभी पॉलिटिकल पार्टी के नेता ऐसे बयान देते हैं तो Rahul Gandhi का बयान इतना बड़ा नहीं था कि उनकी लोकसभा सदस्यता ही रद्द कर दी जाए। साथ ही उन्होंने हालांकि यह भी कहा है कि उनको न्यायपालिका पर भरोसा है और जो भी होगा सही ही होगा। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें The India Top. धन्यवाद।